हेलो एवरीवन, अभी हमने बच्चों लास्ट देखा क्या, लास्ट हमने पढ़ा था टैक्सेशन ऑफ एचयूएफ। इससे पहले मैंने सारी आपको इंपॉर्टेंट चीज़ें बता दी कि कंपनी का टैक्स कैसे लगता है, लोकल सरचार्ज का रेट क्या होता है बी फॉरेन कंपनी और नॉर्मल कंपनी डोमेस्टिक कंपनी के केस, ये सारी चीज़ें। पार्टनरशिप फर्म में थर्टी परसेंट कंपनी में भी थर्टी परसेंट है, दर केस में स्पेशल केस है तो ट्वेंटी फाइव परसेंट। अगर सेल कंपनी की चार सौ करोड़ तो पच्चीस परसेंट है, ठीक है, बाकी सरचार्ज। तो ये सारी चीज़ें आपको बस ध्यान रखनी है, बाकी बहुत ज़्यादा क्वेश्चन करने, मैक्सिमम क्वेश्चन तो इंडिविजुअल के ही प्रैक्टिस कर। अब देखिए एग्रीकल्चरल इनकम पे गवर्नमेंट टैक्स कैसे लेती है। भाई वैसे गवर्नमेंट क्या कहती है एग्रीकल्चरल इनकम के लिए, गवर्नमेंट कहती है हमने पूरी एग्जेम्प्ट कर रखी है। तो एग्रीकल्चरल इनकम है तो गवर्नमेंट क्या कहती है, fully exempt from tax. Agricultural income को गवर्नमेंट कहती है बच्चे fully exempt from income tax, income tax से पूरी तरह एग्जेम्प्ट है। अब गवर्नमेंट देखो भाई पब्लिक को बेवकूफ कैसे बनाती है, इनडायरेक्ट टैक्सेशन लगाती है agricultural income. Partial integration of agricultural income, ये पार्शियल इंटीग्रेशन क्या है, ये मैथ्स वाला नहीं है, ये कुछ और है, ठीक है, यह भी समझेंगे। पहले एक बार पढ़ें। Agricultural income in India is fully exempt from tax under section ten subsection one, but agricultural income from outside India is taxable. Outside India क्या है, टैक्सेबल है, ठीक है। अब जो हमारी गवर्नमेंट है बच्चे, एग्रीकल्चरल इनकम को क्या कहती है कि फुल्ली एग्जेम्प्ट फ्रॉम टैक्स, पूरी तरह से एग्जेम्प्ट। बट एग्रीकल्चरल इनकम अगर आपने पाकिस्तान से अर्न कर ली फ्रॉम आउटसाइड इंडिया, ठीक है, या किसी और कंट्री से अर्न कर ली, ठीक है, यूएस से, जापान से, कहीं से भी अगर आपने एग्रीकल्चरल इनकम अर्न करी है from outside India, that is fully taxable, exempt नहीं। आप पूछेंगे स्लैब रेट नॉर्मल क्या करना है, नॉर्मल है, कोई स्पेशल रेट थोड़ी है उसके लिए, ठीक है। But agricultural income is in, in India is fully exempt from tax. अब इनडायरेक्ट टैक्स कैसे लगाते हैं हमें वो सीखना है। क्या दिया फुल्ली एग्जेम्प्ट तो माफ करो, उसको हटा देना चाहिए, बट ऐसा नहीं करा, ठीक है। सेंट्रल गवर्नमेंट क्या करती है, सेंट्रल गवर्नमेंट सभी इनकम पे टैक्स ले सकती है, बट इस पे नहीं ले सकती एग्रीकल्चरल। तो इन्होंने किस तरीके से हमारी गवर्नमेंट ने इनडायरेक्ट टैक्स करा है, इनडायरेक्टली टैक्स लगाया है, डायरेक्ट तो नहीं लगा सकते, तो इनडायरेक्टली में इनडायरेक्ट टैक्स लगा, कैसे लगाया वो सीखेंगे। तो पार्शियल इंटीग्रेशन हमें सीखना है एग्रीकल्चरल इनकम। पहले तो ये ऊपर जो मैंने दो लाइनें लिखवाई हैं ये लिख लो, फिर पार्शियल इंटीग्रेशन लिखो, पहले ये नोट कर लो, ठीक है। पार्शियल इंटीग्रेशन करते कैसे हैं फिर ये सीखें। Of agricultural income, I agricultural income. Agricultural income in India is fully exempt from tax under section 10 subsection 1, but agricultural income from outside India is taxable. देख लिया, ठीक। अब देखें पार्शियल इंटीग्रेशन करना कैसे है, गवर्नमेंट ने कितनी चालाकी से टैक्स लगा दिया देखो उस पर, और कहते क्या है फुल्ली एग्जेम्प्ट। भाई फुल्ली एग्जेम्प्ट तब होगी जब आपके पास ओनली एग्रीकल्चरल इनकम है। तो पार्शियल इंटीग्रेशन कब लगेगा? If any person has, if any person has agricultural income, agriculture income as well as non-agricultural income, non-agricultural. अगर आपके पास ओनली एग्रीकल्चरल इनकम है, आप सिर्फ खेती करके कमाते हैं, तो कोई टैक्स कैलकुलेट करने की जरूरत नहीं है, पार्शियल इंटीग्रेशन नहीं होगा। बच्चे पहले कंडीशन याद रखिए, if any person has agricultural income as well as non agricultural income है तभी पार्शियल इंटीग्रेशन होगा। कंडीशन ये क्या है, इसकी कंडीशन है, दोनों इनकम होनी चाहिए। Agricultural income more than 5000, more than 5000, पांच हजार रुपए से ज्यादा होनी चाहिए। 5000 तक है तो गवर्नमेंट कहती है छोड़ो, ये नॉमिनल सा अमाउंट है, बिल्कुल छोटा सा अमाउंट है, पार्शियल इंटीग्रेशन मत करो, वैसे ही छोड़ दो। अगर एग्रीकल्चरल इनकम 5000 से ज्यादा है तभी पार्शियल इंटीग्रेशन होगा, ठीक है। तो पार्शियल इंटीग्रेशन कब होगा भाई? अगर किसी पर्सन के पास जो इनकम है, किसी पर्सन के पास जो इनकम है क्या है, एग्रीकल्चरल इनकम भी है और as well as non agricultural. फिर कहता है agricultural income more than 5000, अगर agricultural income more than 5000 है तभी पार्शियल इंटीग्रेशन होगा, अदरवाइज पार्शियल इंटीग्रेशन अलाउड नहीं होगा, ठीक है। दो बात हमने पढ़ ली, ठीक है। अब पार्शियल इंटीग्रेशन कैसे करते हैं हमें ये सीखना है कि पार्शियल इंटीग्रेशन किया कैसे जाएगा। देखो एग्रीकल्चरल इनकम थी, नॉन एग्रीकल्चरल इनकम थी, ठीक है, दोनों होनी चाहिए। एग्रीकल्चरल इनकम 5000 से ज़्यादा होनी चाहिए। थर्ड क्या लिखा है, जो non agricultural income, non agriculture यानी नॉर्मल इनकम, क्या कह सकते हैं, normal income is more than, is more than ढाई लाख, तीन लाख सीनियर सिटीजन के केस में, और एटी से ऊपर कितना था वो five lakh. Basic exemption limit, ठीक है, is more than, more than limit not chargeable to chargeable. अगर किसी भी पर्सन की एग्रीकल्चरल इनकम पाँच हजार से ज्यादा है और नॉर्मल इनकम, अदर इनकम ढाई लाख से ज्यादा हो या तीन लाख से ज्यादा हो सीनियर सिटीजन के केस में, सुपर सीनियर सिटीजन के केस में पाँच लाख से ज्यादा हो, तभी पार्शियल इंटीग्रेशन होगा, अदरवाइज पार्शियल इंटीग्रेशन नहीं होगा। ठीक है, तो ये तीन बातें आपको याद रखनी है, पार्शियल इंटीग्रेशन होगा कब, कैसे करते हैं वो मैं अभी आपको बता, ठीक है, अब देखिए स्टेप, स्टेप देखिए पार्शियल इंटीग्रेशन के बच्चे स्टेप क्या है, पहले आपको वो पता होना चाहिए। कैलकुलेट टैक्स, कैलकुलेट टैक्स, किस पे टैक्स करो, calculate tax on agricultural income, agriculture income plus non agri, non agriculture income, यानी कि हाउस प्रॉपर्टी, बिजनेस, प्रोफेशन, जितनी भी इनकम है नॉन एग्रीकल्चरल, एग्रीकल्चर को जोड़ लो और उस पर tax calculate, this one. Step two क्या है फिर, स्टेप टू भी देखते हैं, calculate tax on agriculture income plus basic exemption limit. Basic exemption limit कितनी है, दो लाख पचास हजार या फिर तीन लाख या फिर पाँच, यानी कि बेसिक एग्जेम्पशन लिमिट जो भी है आपकी, अगर नॉर्मल पर्सन है तो ढाई लाख, उसमें प्लस कर लो एग्रीकल्चरल इनकम को, ठीक है, तीन लाख में प्लस कर लो एग्रीकल्चरल को, या फिर फाइव लाख में basic exemption limit, normal exemption limit जो भी है, ठीक है, उसको ले लो और उसको टैक्स निकालो। ओके, दो स्टेप हो गए। अब स्टेप वन में से स्टेप टू को माइनस कर, थर्ड में स्टेप वन माइनस स्टेप टू। देखो ऐसे करने से होगा क्या, मैं अभी आपको क्वेश्चन करके बताऊंगा ना तभी समझ आएगा, वरना नहीं आएगा। स्टेप वन में से क्या करेंगे, स्टेप टू माइनस कर, तो बैलेंस आ जाएगा। Allowed rebate if any, allowed rebate, अगर रिबेट है तो दे दो भाई, अलाउड रिबेट इफ कोई रिबेट होगी तो अलाउड हो जाएगी, ठीक है। उसके बाद क्या होगा, उसके बाद बच्चों एच ई सी, उसके बाद क्या लगाना है, नॉर्मल एच ई सी लगाना है। एड एच ई सी कितने percent, at the rate normal, यानी कि स्टेप वन में कहता है कि एग्रीकल्चरल इनकम और नॉन एग्रीकल्चरल को मर्ज करो, दोनों पे टैक्स लगा दो। फिर कहता है एग्रीकल्चरल इनकम, खेती वाली इनकम प्लस उसमें क्या प्लस करना है बच्चे, ढाई लाख रुपए या फिर तीन लाख या फिर पांच, बेसिक एग्जेम्पशन लिमिट प्लस क्या प्लस कर लेना है, agricultural income, basic exemption limit के अंदर दोनों पे tax. Step one minus step two, यानी कि इसको माइनस करवा दिया। कहता है एग्रीकल्चरल इनकम वाला टैक्स मैंने माइनस करवा दिया। पहले क्या करवाया गवर्नमेंट ने, agricultural income plus non agricultural, total income पे टैक्स निकलवा। फिर कहता है एग्रीकल्चरल इनकम वाला टैक्स माइनस तो करवा तो दिया भाई, ढाई लाख तो माफ होता ही है, एग्रीकल्चरल और जोड़ के टैक्स निकालो और माफ कर लो, ठीक है। Step one step two minus किया, रिबेट है तो इसमें से दे देंगे, नहीं है तो कोई बात नहीं, ऐड करेंगे H E C, H E C add करके टैक्स निकाल, ठीक है, कोई दिक्कत। नॉन एग्रीकल्चरल इनकम क्या होती है हमारी, नॉर्मल इनकम होती है। कौन सी होती है, नॉर्मल इनकम। स्पेशल इनकम नहीं लेनी, कोई भी स्पेशल इनकम नॉन एग्रीकल्चरल में नहीं लेनी। स्पेशल इनकम मतलब एक नोट लिखो, नोट में लिखो L T C G, L T C G, ठीक है, और क्या था हमारा शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन 111 ए वाला, बारह और 111 वाला तो चलेगा, वो तो नॉर्मल इनकम में जाएगा, वो तो नॉर्मल ही होता है, स्लैब होता है, जिस पे डिफरेंट रेट है एल टी सी जी, ठीक है, short term capital gain L T C G 112 A, कोई भी स्पेशल या फिर casual income, casual income, casual income जिस पे थर्टी परसेंट लेते हैं, shall not be taken, shall not be taken for the purpose of partial integration. Partial integration करते टाइम इन इनकम को कंसीडर नहीं करना है, बाकी सब आप, ठीक है। एक बार बच्चे ये स्टेप नोट करिए, फिर आपको समझ आए। स्टेप नोट, ठीक है, ये सारा नोट कर लो।
चलो जी देखो, तो ये सारी चीज़ें एल टी सी जी, ये सारी चीज़ें इन पे क्या है, पार्शियल इंटीग्रेशन एप्लीकेबल नहीं हो। एग्जाम्पल देखो, पहले तो एक एग्जाम्पल देखें तभी अच्छे से समझ आएगा भाई। मैंने कहा mister X has following in, X है फॉलोइंग, क्या क्या इनकम है वो देखो भाई। इसका सैलरी इनकम है ट्वेंटी लाख की, ठीक है, कोई सी नॉर्मल इनकम है, और एग्रीकल्चरल इनकम भी है, एग्रीकल्चरल इनकम भी है पाँच लाख रुपए की। अब बताओ टैक्स कैसे लगेगा। मैंने कहा बीस लाख की ये है, पाँच लाख की ये है, एग्रीकल्चरल नॉर्मल। अब जस्ट सिंपल कैलकुलेशन है, देखें कैसे करना, कैलकुलेट करेंगे। हाउस प्रॉपर्टी भी ले लेते हैं, चलो। हाउस प्रॉपर्टी इनकम भी है इसकी, हाउस प्रॉपर्टी इनकम का भी डिफरेंट नहीं है, नॉर्मल है, और दो लाख रुपए हाउस प्रॉपर्टी इनकम भी है, ठीक है। पहले तो आप निकालेंगे total income, computation of total income कैसे सॉल्व करना है देखो। कंप्यूटेशन ऑफ टोटल इनकम, मैंने कहा बच्चे income under the head salary, income under the head salary कितनी है, देखो काका जी कितनी है भाई सैलरी, बीस लाख रुपए। फिर बोला income under the head house property कितनी है, एब्रीविएशंस आप यूज नहीं करना भाई एग्जाम के अंदर। तो ग्रॉस टोटल इनकम आ गई जी टी आई बाईस लाख रुपए, ग्रॉस टोटल कितनी आ गई बाईस लाख रुपए, ठीक है। ये नॉन एग्रीकल्चरल इनकम है। डिडक्शन कितनी देनी है, लेस डिडक्शन कौन सी वाली, एटी सी से एटी यू वाली, निल है ही नहीं। तो टोटल इनकम कितनी आ गई, टोटल इनकम आ गई है बच्चों बाईस लाख रुपए। This is non agricultural income. और इसके साथ एग्रीकल्चरल इनकम को नॉन एग्रीकल्चर में टोटल में नहीं लेते कभी, ठीक है। एग्रीकल्चरल इनकम को नॉन एग्रीकल्चरल में कभी नहीं लेना, एग्रीकल्चरल इनकम अलग से ले लो। एग्रीकल्चरल इनकम कितने रुपए लिखी थी भाई, पांच लाख रुपए थी, पांच लाख रुपए। अब टैक्स निकालो। अब यहाँ पर दो अलग अलग इनकम है बच्चे, टोटल इनकम है और एग्रीकल्चरल इनकम। टोटल इनकम है और क्या है, एग्रीकल्चरल इनकम, ठीक है। तो जो स्टेप लिखवाए थे मैंने उसके अकॉर्डिंग टैक्स निकाल लो। इस पे क्या स्टेप लिखवाए थे भाई, computation of tax liability, computation of tax liability.
सबसे पहले स्टेप वन क्या था? स्टेप वन एग्रीकल्चरल और नॉन एग्रीकल्चरल को प्लस करेंगे। टैक्स ऑन नॉन एग्रीकल्चरल कितना है? बाईस लाख। एग्रीकल्चरल कितना है? पाँच लाख। टैक्स निकालो नॉर्मल, बाईस और पाँच सत्ताईस लाख पे बच्चे टैक्स निकालो। सर बाईस लाख प्लस पाँच लाख सत्ताईस लाख का टैक्स निकालते हैं, दस लाख इसमें से हटाते हैं पहले, फिर दस लाख से ऊपर थर्टी परसेंट और एक लाख बारह हजार पाँच सौ। भाई मेरा तो आ रहा है यहाँ पर छः लाख बाईस हजार पाँच सौ। चेक करो भाई, कुछ और आ रहा हो तो बता देना, ठीक है। बाईस और पाँच सत्ताईस लाख था, सत्ताईस में से दस हटा दिया, जो बचा सत्रह लाख पे थर्टी परसेंट, बाकी एक बारह पाँच सौ प्लस किया तो छः लाख बाईस हजार पाँच सौ आ रहा है। स्टेप टू क्या कहता है? स्टेप टू कहता है tax on basic exemption limit, यानी कि ढाई lakh plus agricultural income. Agricultural income है इसकी पाँच लाख, इस पे टैक्स निकालो, यानी सात लाख पचास हजार पे टैक्स निकालो। देखो हुआ क्या बेच, गवर्नमेंट ने क्या करा, चला कि देखो बाईस लाख प्लस पांच लाख, बाईस लाख प्लस पांच लाख, ऐसे ऐड करके टैक्स निकालने से ये चला गया हायर रेट ऑफ स्लैब में। कहाँ कहाँ चला गया? जो पहले जो नॉर्मल इनकम होती है, नॉर्मल इनकम कि, किस रेट से स्टार्ट होती है? ढाई लाख पे तो टैक्स लगता है, फिर ढाई लाख पे पाँच परसेंट, फिर अगले पाँच लाख पे बीस परसेंट लगता है, फिर उससे ऊपर तीस परसेंट, ठीक है। तो ये हायर रेट ऑफ स्लैब में चला जाता है। और एग्जेम्पशन लेते टाइम देखो यहाँ पर एग्जेम्पशन देती है जो गवर्नमेंट, छूट देती है, ढाई लाख तो वैसे ही माफ होता है, कोई बात नहीं, पाँच लाख पे पहले बारह हज़ार पाँच परसेंट, ठीक है। वो भी मैं एक और एग्जाम्पल में समझाऊंगा तो आपको अच्छे से समझ आ जाएगा, कोई दिक्कत नहीं। बट स्टेप याद रखें, non agriculture sorry agricultural income में बेसिक एग्जेम्पशन लिमिट यानी कि सात लाख पचास हज़ार पे टैक्स निकाल के आपको माफ करना। सर ये माइनस करना था, यस माइनस करना है बच्चे, सात लाख पचास हज़ार का टैक्स। बताओ सात पचास का टैक्स कितना है? ढाई लाख तो पहले माइनस हो जाएंगे सात लाख पचास हज़ार रुपये में, सात लाख पचास हज़ार है, अगर मैं इस पर टैक्स निकालूंगा तो ढाई लाख पे तो पहले नहीं लाएगा। नेक्स्ट ढाई लाख का होगा बच्चे पाँच परसेंट टू बारह हज़ार पाँच सौ, और जो पाँच लाख से ऊपर है दो लाख पचास हज़ार, उसका टैक्स होगा ट्वेंटी परसेंट। कितना होगा? Twenty percent. अब ट्वेंटी परसेंट होने की वजह से क्या होगा, देखो दो लाख पचास हज़ार का अगर मैं ट्वेंटी परसेंट क्या रहा है पचास, two thousand five hundred, two thousand five hundred. अब ये माइनस कर दो, छः लाख बाईस पाँच सौ में से बासठ हज़ार पाँच सौ माइनस क्या गया पाँच लाख साठ।
ठीक है, रिबेट मिलेगी क्या? नहीं मिलेगी। टोटल इनकम बाईस लाख है, कोई रिबेट नहीं बनती इसकी, कोई रिबेट नहीं। पहले हमने टोटल इनकम निकाली, computation of total income. Total income में सैलरी थी, हाउस प्रॉपर्टी थी बाईस लाख, कोई रिबेट बनेगी, डिडक्शन था नहीं। टैक्स कितना आ गया बिफोर एच ई सी? पाँच लाख साठ हज़ार। अब ऐड हो जाएगा एच ई सी, और कुछ है नहीं इसमें, कितने परसेंट? चार परसेंट। पाँच लाख साठ हज़ार का बच्चे चार परसेंट होता है बाईस हज़ार। टैक्स लाइबिलिटी कितनी आ गई? जस्ट मैंने आपको टैक्स कैलकुलेट करना सिखाया कि कैसे करना है। साठ हो भाई, five lakh eighty two thousand, this will be five lakh eighty two thousand tax liability. Note करो इसको, साथ में करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। ठीक है, यहाँ तक डन। अगला क्वेश्चन देखो, Mister X has following income. Mister X के पास कुछ इनकम है, क्या इनकम है देखें। Mister X has following normal income है चार लाख की, एग्रीकल्चरल इनकम है दो लाख की, टैक्स लाइबिलिटी कैलकुलेट करनी है। सॉल्यूशन देखिए, अब मैं बात करूं टोटल इनकम, तो टोटल इनकम कितनी है इसकी? चार lakh. Normal salary, house property, PG, BP सारी मिला के बच्चे इसकी चार लाख है, लेकिन इसकी नौ एग्रीकल्चरल इनकम, एग्रीकल्चरल इनकम है जो वो कितनी है? दो लाख रुपए। अब टैक्स कैसे निकलेगा? टैक्स निकालने के लिए अभी क्या करना है, computation of tax liability, computation of tax liability. अब मैं टैक्स लाइबिलिटी जो कंप्यूट करूंगा, स्टेप वन सेम वैसे ही, नॉर्मल इनकम चार लाख, एग्रीकल्चरल इनकम दो लाख, टैक्स ऑन नॉर्मल और ठीक है एग्रीकल्चरल इनकम, तो चार और दो छह लाख रुपए पे टैक्स निकालो। छह लाख का टैक्स कितना होगा सर? पहले ढाई लाख नील, अगले ढाई लाख पे पाँच परसेंट यानी कि बारह हजार पाँच सौ, पाँच लाख हो गया, एक लाख और बचा है, ये कौन से स्लैब में आ जाएगा? ट्वेंटी परसेंट वाले में, यहाँ लग जाएगा बीस हजार। एक लाख का बीस परसेंट कितना हो जाएगा? बीस हजार। बीस हजार और बारह पाँच सौ, बत्तीस हजार पाँच सौ। स्टेप टू, स्टेप टू है हमारा tax on basic exemption limit, यानी कि ढाई लाख प्लस दो लाख। अब ये क्या चला गया बच्चों, देखो यहाँ पर जब मैंने पाँच, अ, छह लाख पे टैक्स निकाला तो ये कौन से स्लैब तक चला गया? एक तो लगा पाँच परसेंट वाला, दूसरा लगा बीस परसेंट। जब मैं बात करूंगा एग्जेम्पशन वाली, कौन सी वाली? एग्जेम्पशन वाली, तो क्या दिया गवर्नमेंट ने? कहती है ढाई लाख में क्या जोड़ लो, एग्रीकल्चरल इनकम, यानी दो लाख रुपए।
तो मैंने कहा साढ़े चार लाख। अब ये कौन से स्लैब में रह जाएगा? सिर्फ पाँच परसेंट वाले में, जबकि टैक्स चार्ज कौन से वाले में हो चुका है? ट्वेंटी परसेंट वाले में। गवर्नमेंट ने ये चला की इनडायरेक्टली टैक्स लगा दिया। जो एग्रीकल्चरल इनकम है वो हायर रेट ऑफ स्लैब में चली गई, ऊपर चली गई, तो उसमें क्या हो गया? टैक्स ढाई लाख की तो छूट देनी ही थी, और जो एग्जेम्प्ट कराया ढाई लाख में एड ऑन करवाया एग्रीकल्चरल इनकम को, तब वो कहाँ पे रह गई? फाइव परसेंट में, वो लोअर स्लैब में आ गई। ठीक है, लोअर स्लैब में आ गई, यानी एग्जेम्प्ट हुआ पाँच परसेंट। फिर भी डिफरेंस अगर मैं कहूँ twenty minus five, fifteen percent अगर <coughs> परसेंटेज में बात करें तो इस तरह से गवर्नमेंट ने टैक्स चार्ज कर लिया, क्योंकि ये हायर रेट ऑफ स्लैब में आ गया ना, और एग्जेम्पशन किस रेट में रह गई? फाइव परसेंट वाले में। इसलिए चार लाख पचास हजार का अगर टैक्स निकालें बच्चों, चार पचास में से ढाई लाख तो वैसे ही माइनस हो जाएगा, दो लाख पचास हजार बचा दो लाख, दो लाख का पाँच परसेंट होता है सिर्फ दस हजार, दस हजार गवर्नमेंट ने दिया। अब बताओ बच्चों, बत्तीस हजार पाँच सौ माइनस दस हजार कितना आ गया? बाईस हजार पाँच सौ। अब इस क्वेश्चन में रिबेट मिलेगी या नहीं मिलेगी, काम की बात यह है। यहाँ पर लेस होगा रिबेट, रेट लेस होगा एटी सेवन ए वाला, कितना? बारह हजार पाँच सौ। अब आप कहोगे बारह पाँच सौ क्यों, इनकम तो चार लाख है, क्योंकि हमने पढ़ा था बच्चे रिबेट में, रिबेट मैक्सिमम रिबेट कितनी अलाउड होती है? बारह पाँच सौ। पूछ जिसकी टोटल इनकम अप टू कितनी है? Five lakh, maximum rebate allowed है बारह पाँच सौ। ऐसा नहीं लिखा कि चार लाख के टैक्स में से रिबेट अलाउड है, ऐसा लिखा है मैक्सिमम रिबेट जितना भी टैक्स बनता होगा उसमें से बारह पाँच सौ। लेकिन किसी का टैक्स बनता ही सात हजार है तो सात हजार की रिबेट देंगे, किसी का टैक्स बनता ही नौ हजार है तो उसको नौ हजार की रिबेट देंगे, लेकिन इसका टैक्स तो बनता है बाईस पाँच सौ तो इसको बारह पाँच सौ की रिबेट जरूर देंगे। अब बाईस पाँच सौ में से भाई मेरा बारह पाँच सौ माइनस करवा दो, कितना आ गया? दस, कितना आ गया? दस हजार। ठीक है, ये बात भी आ गई समझ। बाईस पाँच सौ में से अगर बारह पाँच सौ माइनस कर दें तो टैक्स आ गया बिफोर एच ई सी। अब ऐड करेंगे हेल्थ एंड एजुकेशन से, वो कितना लगाओगे बच्चे? चार परसेंट। दस हज़ार का चार परसेंट होता है चार चार हज़ार चार सौ, ठीक। तो दस हज़ार में चार परसेंट और ऐड कर दो, दस हज़ार चार सौ आ गया टैक्स लाइबिलिटी। टैक्स लाइबिलिटी कितनी आ गई? दस हज़ार चार सौ। बताओ कोई दिक्कत? ठीक है, तो नॉर्मल सी हमने कैलकुलेशन करी, यहाँ टफ चीज़ें नोट कर।
ठीक है, नोट करो इसको फटाफट। चलो जी बच्चों आगे का पार्ट देखते हैं अब, अगला पार्ट। ठीक है, तो ये क्वेश्चन काफ़ी सिंपल था, ये जो हमने कंप्लीट किया। अब देखते हैं और क्वेश्चन। भाई लिखा है mister X has following income, कुछ इनकम आपको दी हुई है, मिस्टर एक्स की कुछ इनकम आपको दे रखी है। अब क्या क्या दे रखा है, इनकम फ्रॉम सैलरी गिवन है, इनकम फ्रॉम सैलरी गिवन है कितना, वो भी चार लाख रुपए। फिर लिखा है इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी दो लाख रुपए, लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन एक सौ बारह ए तीन लाख रुपए, शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन एक सौ ग्यारह ए चार लाख रुपए। एग्रीकल्चर सबसे पहले क्या करेंगे, कंप्यूट करेंगे, computation of total income. Total income का पहले कंप्यूटेशन करें। तो अगर मैं बात करूं income under the head salary, under the head salary वो कितना है, चार lakh. <coughs> Sorry, income under the head house property वो है दो लाख रुपए। फिर बात करें long term capital gain, special rate वाला है, कितना था इसमें, टेन परसेंट और इस पे फिफ्टीन परसेंट। ठीक है, income under the head capital gain तीन और चार सात लाख रुपए, ये भी आ गया। चार तीन सात दो नौ, नौ और चार तेरह लाख, ठीक है ना, तेरह लाख रुपए आ गई इसकी जीटीआई, ग्रॉस टोटल। अब बच्चे ग्रॉस टोटल इनकम आ गई, डिडक्शन कितनी होगी एटी सी टू एटी यू है ही नहीं, इस टोटल इनकम कितनी आ गई, खुद ही तो माइनस कर देते, कोई दिक्कत, तेरह लाख रुपए। क्या रिबेट मिलेगी? बिल्कुल नहीं। क्या सरचार्ज लगेगा? वो तो नहीं लगेगा, ठीक है। तो अब बताओ भाई, मैंने बोला एग्रीकल्चरल इनकम, टोटल इनकम मिल गई तेरह लाख और एग्रीकल्चरल इनकम कितनी आ गई इसमें, दो लाख रुपए। अब टैक्स निकालो, तो टैक्स की कैलकुलेशन करके दिखानी है इसमें, टैक्स कैसे, Computation of tax liability, computation of tax liability, tax liability. तो टैक्स लाइबिलिटी पहले हम कंप्यूट करते हैं, किस पे टैक्स निकालें बताओ। स्टेप वन होता है नॉर्मल इनकम और एग्रीकल्चरल इनकम को ऐड ऑन करके निकालता है पार्शियल इंटीग्रेशन करके। पर एक बात बताओ, यहाँ पर ये कैपिटल गेन की जो स्पेशल इनकम है क्या इसको भी पार्शियल इंटीग्रेशन में लेंगे? अभी हमने पढ़ा था special income shall not be consider for partial integration. Okay, तो tax on LTCG, tax on LTCG एक सौ बारह ए और टैक्स ऑन एसटीसीजी एक सौ ग्यारह ए वो नॉर्मल निकलेगा और कैजुअल इनकम होती वो भी नॉर्मल रहता, पार्शियल इंटीग्रेशन में नहीं जाता। ठीक है, तीन लाख और चार लाख है ना, इनकम कितनी है, तीन लाख है और इधर कितनी है, चार लाख। ये दो इनकम है, इसका टैक्स कितना आएगा बताओ। तीन और चार सात है ना, तीन लाख एक सौ बारह ए में है और चार लाख एक सौ ग्यारह ए में। इसका तो रहने वाला है पंद्रह परसेंट, में से माइनस हो जाएगा वन लाख, फिर लगेगा कितना टेन परसेंट। तीन लाख में से एक लाख हटाओ दो लाख, दो लाख का दस परसेंट कितना आ गया बीस हजार, चार लाख का पंद्रह परसेंट कितना आ गया साठ हजार। ये टैक्स निकाल। अब पार्शियल इंटीग्रेशन यानी सात लाख रुपए ये वो हैं जो पार्शियल इंटीग्रेशन में नहीं जाएँगे। तो पार्शियल इंटीग्रेशन किसका होगा, एग्रीकल्चरल इनकम जो कि दो लाख है और non agricultural income, non agricultural income कौन सी वाली, चार और दो छः लाख, नॉर्मल वाली का partial integration. Okay, partial integration agricultural income के साथ करते हैं, क्या आता है, स्टेप वन, ठीक है, इसको अलग से कर लेते हैं। Step one, tax on agricultural income plus non agricultural. Agricultural है दो लाख, नॉन एग्रीकल्चरल मैंने लिया छः लाख, ये वाली सात लाख नहीं लेनी भाई, छः और दो सात लाख, आठ लाख रुपए के ऊपर टैक्स निकाल। स्पेशल पे तो वैसे भी डिफरेंट रेट था टैक्स का, ठीक है, तो छः और दो आठ लाख पे टैक्स निकालते हैं। <coughs> कितना निकालें सर, आठ लाख का बताओ भाई टैक्स कितना आएगा। आठ में से जो तीन लाख रुपए है ऊपर वाले हैं, पहले ढाई लाख माफ, अगले ढाई लाख का बारह पाँच सौ, ठीक है, पाँच लाख हो गया, बचा तीन लाख, तीन लाख पे स्लैब लगेगा बीस परसेंट वाला, यानी कि साठ हजार प्लस बारह पाँच सौ, भाई आ गया बहत्तर हजार पाँच सौ। ओके, स्टेप टू की बात करूं अगर मैं, क्या आएगा, tax on agricultural income plus basic exemption limit ढाई लाख। अब इसका टैक्स क्या होगा बताओ, साढ़े चार लाख रुपए पे टैक्स निकालेंगे तो में से ढाई लाख तो माइनस हो जाएँगे, दो लाख बचेगा, दो लाख पे लगेगा पाँच परसेंट, दस हजार रुपये।
ठीक है, बहत्तर हज़ार में से दस हज़ार आ गया माइनस हो गया, बैलेंस टैक्स कितना आ गया भाई, क्या आ गया सिक्सटी टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड। क्या कोई रिबेट है? अब बताओ टोटल टैक्स कितना है before, total tax before H E C, before H C तो बीस हज़ार, साठ हज़ार वो कभी मर्ज नहीं करने, sixty two thousand five hundred हो गया एक लाख बयालीस हज़ार पाँच सौ, लाख बयालीस हज़ार पाँच सौ। ऐड करेंगे अब एच एट द रेट कितने परसेंट, एक लाख बयालीस हज़ार पाँच सौ का चार परसेंट करेंगे तो क्या आ गया फिफ्टी सेवन हंड्रेड। ठीक है, एक लाख बयालीस पाँच सौ प्लस चार, one four eight two double zero, this will be tax line. ये कैलकुलेट बताओ कोई डाउट है तो यहाँ, ठीक है, ये डन कर लो भाई नोट। पहले पहला काम है क्वेश्चन देखना है तो ये लो फटाफट, पहले ये यहाँ से आराम से पॉज करें और नोट, ठीक है। सेकंड पार्ट हमारा ये परफेक्ट, ठीक है, डन ये फिर, ठीक है। अब देखो बच्चों नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन लो जी, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कराने जा रहा हूँ, बहुत ध्यान से देख लेना, इसमें कोई गड़बड़ मत करना। जो ऊपर किया वो सारा काम आएगा, एक एक चीज बहुत इंपॉर्टेंट है। Mister X has following income, income from business and profession 200 lakh, income from house property है 4 लाख, एलटीसीजी 112 ए 31 लाख और एग्रीकल्चरल इनकम है 50 लाख। सबसे पहले क्या करें, सॉल्यूशन स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम करते हैं computation of total income, computation of total income निकाली जाए। अगर बच्चे टोटल इनकम निकालें तो क्या आएगा इसमें, income under the head business and profession, income under the head business profession कितनी है 200 लाख, और income from house property, income under the head house property, income under the head house property की बात करूं तो कितनी है वो 4 लाख।
ठीक है। <coughs> Income under the head house property वो कितनी है? चार लाख। और income under the head capital gain जिसमें एल टी सी जी एक सौ बारह ए है वो कितना है? Thirty one lakh. Gross total income आ गई इस C T I, gross total income two hundred plus four plus thirty one, two thirty five. बताओ कोई दिक्कत। अब बताओ सरचार्ज वाला केस आया है, सरचार्ज कितना लगना चाहिए? याद कराएँ सरचार्ज, अगर दो करोड़ से ऊपर इनकम है तो सरचार्ज का रेट कितना होगा बच्चे? पैंतीस परसेंट। सरचार्ज का रेट कितना हो जाएगा? थर्टी फाइव परसेंट। ऐसे ही पढ़ा था हमने कि सरचार्ज का रेट कितना आएगा? थर्टी फाइव परसेंट, और सॉरी ट्वेंटी फाइव परसेंट। अगर पाँच, अ, पचास लाख से एक करोड़ होती तो दस परसेंट, एक करोड़ से दो करोड़ पे पंद्रह परसेंट, दो करोड़ से ऊपर जाता ही पच्चीस परसेंट का सरचार्ज। क्या पच्चीस परसेंट लगेगा सर? पच्चीस परसेंट तो लगेगा, बट प्रॉब्लम ये है इस क्वेश्चन के अंदर एल टी सी जी भी है, वो भी एक सौ बारह ए वाली। एल टी सी जी कौन सी है? एक सौ बारह ए वाली। अगर एल टी सी जी एक सौ बारह ए वाली आ जाए तो यहाँ पर थोड़ी सी प्रॉब्लम हो जाती है। क्या प्रॉब्लम हो जाती है याद है किसी को? कि सरचार्ज का रेट दस परसेंट या पंद्रह परसेंट से ज़्यादा नहीं लगता, दस परसेंट या फिर पंद्रह परसेंट से ज़्यादा नहीं लगता। फिर, फिर कैसे करें आप सॉल्व? तो अब मैं बात करूं बच्चों सरचार्ज की अगर, तो जो थर्टी वन लाख है इस पे तो पंद्रह परसेंट लगेगा, ये तो डिसाइड हो गया। टोटल इनकम को देखो दो करोड़ पैंतीस लाख है, दस तो लग नहीं सकता, कितना लगेगा? पंद्रह परसेंट। कौन सी वाली पे? कैपिटल गेन वाली। क्या ये दो करोड़ से ऊपर है? हाँ, ये दो टू जीरो फोर यानी दो करोड़ चार लाख रुपए की। अब इस पे सरचार्ज लगेगा पच्चीस परसेंट। दो रेट हो गए सरचार्ज के, पच्चीस परसेंट और पंद्रह, पच्चीस परसेंट और पंद्रह परसेंट, ये टू हंड्रेड लाख और फोर लाख। दो करोड़ पैंतीस लाख में से इकतीस लाख वो वाली इनकम है कौन सी जिस पे सरचार्ज दस या पंद्रह से ज्यादा नहीं लग सकता, तो कितना लगेगा? पंद्रह। टू थर्टी वन हटा दिया, थर्टी वन हटाया तो नॉर्मल इनकम, नॉर्मल इनकम अगर दो करोड़ से ऊपर है तो पच्चीस परसेंट, दो करोड़ से नीचे है तो पंद्रह परसेंट, फिर सारे पे पंद्रह ही लगा देते। ठीक है, अब इस क्वेश्चन में देखें एग्रीकल्चरल इनकम कितना, एग्रीकल्चरल इनकम बच्चे हमने लिखा हुआ है पचास लाख रुपए। अब निकालो भाई टैक्स, ये क्वेश्चन हो गया। अब ठीक, अब यहाँ पर कैलकुलेट करो आराम से tax liability, computation of tax liability, computation of tax liability, ये इंपॉर्टेंट पार्ट है कि टैक्स लाइबिलिटी कैसे निकाल, पहले स्पेशल इनकम पे निकाल लेते हैं। Tax on long term capital gain एक सौ बारह ए जो कि है हमारा thirty lakh minus one lakh then ten percent, तीस लाख का दस परसेंट कितना होता है?
बताओ कोई दिक्कत है तो। ठीक है, अब टैक्स निकालेंगे बाकी पे, बाकी पे स्पेशल ट्रीटमेंट कुछ। अच्छा, इस पे सरचार्ज लगेगा या नहीं लगेगा? सरचार्ज लगेगा। सरचार्ज कितना लगेगा? पंद्रह परसेंट। तीन लाख का पंद्रह परसेंट कितना होता है? पैंतालीस। भाई पंद्रह परसेंट से ज़्यादा सरचार्ज थोड़ी लगा सकते हो इसके ऊपर। तीन लाख का पंद्रह परसेंट कितना होता है? <coughs> सॉरी, पैंतालीस हज़ार। अब स्पेशल ट्रीटमेंट देखो, क्या स्पेशल ट्रीटमेंट पढ़ने वाले हैं। स्पेशल स्पेशल क्या है हमारे पास? नॉर्मल इनकम कितनी है? सेम वही करते हैं। स्टेप वन क्या करेंगे? स्टेप वन, स्टेप वन होता था हमारा एग्रीकल्चरल इनकम और नॉन एग्री। दो करोड़ पैंतीस लाख में से भाई इकतीस लाख तो हटा दिए, बचा दो करोड़ चार लाख। दो करोड़ चार लाख प्लस एग्रीकल्चरल इनकम कितनी है हमारी? पचास लाख। टैक्स लगाओ भाई, टैक्स ऑन दो करोड़ चार लाख नॉन एग्रीकल्चरल इनकम और एग्रीकल्चरल इनकम कितना हो जाएगा इसका टैक्स बताओ भाई? दो करोड़ चार लाख प्लस पचास हजार, पचास लाख, टू फिफ्टी फोर लाख, दो करोड़ चौवन लाख माइनस करो उसमें से दस लाख, ठीक है, टू करोड़ फोर्टी फोर लाख का थर्टी परसेंट प्लस एक बारह पाँच सौ। फिर इसका टैक्स आ रहा है seventy four lakh two thousand five hundred, seventy four lakh thirty two thousand. अब स्टेप टू देखो, स्टेप टू क्या था? Basic exemption limit, basic exemption limit वो कितनी है इसमें? ढाई लाख प्लस एग्रीकल्चरल इनकम वो है पचास लाख, इसका टैक्स निकाल। फिर इसका टैक्स आएगा दो लाख पचास हज़ार प्लस पचास लाख, बावन लाख पचास हज़ार का टैक्स निकालना है। बावन लाख पचास हज़ार में से पहले तो दस लाख हटा दो, फिर उसका थर्टी परसेंट, फिर एक बारह पाँच सौ, तेरह लाख सत्तासी हज़ार पाँच सौ। स्टेप वन और टू में कोई दिक्कत है तो बताएं पहले। भाई देखो क्या था, ध्यान से देखना एक बार और, एक बार और देख लो। Two hundred lakh, four lakh, thirty one lakh, fifty lakh, सारा मिला के हो गया टू थर्टी फाइव लाख। तो सॉरी फिफ्टी नहीं मिलाया, बाकी सब two four thirty one, two four thirty one को तीनों को मिलाया तो कितना हो गया हमारा, ठीक है, two crore thirty five lakh. Two crore thirty five lakh में अभी क्या किया हमने, फिफ्टी लाख और कल्चर। अब दो करोड़ पैंतीस लाख के अंदर एल टी सी जी है, स्पेशल इनकम है, उसका टैक्स अलग लगाया, उसका सरचार्ज डिफरेंट है, क्योंकि उस पर सरचार्ज दस परसेंट या पंद्रह परसेंट ही हो सकता है, पंद्रह परसेंट से ऊपर नहीं हो सकता, ठीक है। अब बाकी इनकम पे टैक्स निकालना है, दो करोड़ पैंतीस में से इकतीस लाख पे आपने निकाल लिया, बचा दो करोड़ चार लाख प्लस एग्रीकल्चरल इनकम पचास लाख पे टैक्स, फिर बेसिक एग्जेम्पशन लिमिट प्लस पचास लाख पे टैक्स, माइनस करो माइनस करो भाई, step one minus step two, seventy four thirty two thousand five hundred minus तेरह लाख सत्तासी हज़ार पाँच सौ। बच्चे ये आ गया साठ लाख पैंतालीस हज़ार, साठ लाख पैंतालीस हज़ार। ठीक है, थोड़ा सा फर्क डिफरेंस निकाल लेंगे, साठ लाख पैंतालीस हज़ार डिफरेंस आया स्टेप वन माइनस। अब बताओ इस पे सरचार्ज लगेगा या नहीं लगेगा, काम की बात ही है। अभी हमने इस पे चार्ज टैक्स निकाला है अब सरचार्ज लगाओ, सरचार्ज लगाओगे तो कितना लगाओगे, काम की बात ही है। अब बच्चे सरचार्ज के कौन से रेट में आ रहा है सरचार्ज? अभी हमने चेक किया था टोटल इनकम दो करोड़ पैंतीस लाख है, तो सरचार्ज जो लगेगा वो लगेगा पच्चीस। चार्ज कितना लगेगा? पच्चीस। देखो हमने क्या step one minus step two करते ही टैक्स आ जाता है। अब टैक्स पे सरचार्ज भी तो लग सकता है। अब भाई दो करोड़ पैंतीस लाख रुपए की इनकम लेके बैठा है ये टोटल, सरचार्ज लगेगा पच्चीस परसेंट। तो साठ लाख पैंतालीस हजार पे अगर मैं पच्चीस परसेंट सरचार्ज लगा दूं, वही सरचार्ज आ रहा है इसका पंद्रह लाख ग्यारह हजार दो सौ। तो टैक्स जो बन रहा है बिफोर एच ई सी अगर मैं बात करूं तो पंद्रह लाख बारह साठ लाख पैंतालीस हजार प्लस ट्वेंटी फाइव परसेंट किया था तो सेवेंटी फाइव लाख फिफ्टी सत्तर लाख छप्पन हजार दो सौ पचास। टैक्स बिफोर मार्जिनल रिलीफ, क्या मार्जिनल रिलीफ आएगी? There is any marginal relief, yes और नो? अगर है तो कैलकुलेट कर। अब ये पर्सन बोलेगा देखो मैंने दो करोड़ चार लाख रुपए कमाए इसलिए ये रहा ना टोटल। अगर यहाँ पर ये दो करोड़ ही कमाता तो सरचार्ज का रेट रहता पंद्रह परसेंट, बट ये दो करोड़ चार लाख रुपए कमा लिया इसने, इसलिए ये रेट कितना हो गया पच्चीस परसेंट। मार्जिनल रिलीफ तो मिलनी चाहिए, मार्जिनल रिलीफ मिलनी चाहिए। उसके लिए बनाते हैं यहाँ पर वर्किंग नोट। वर्किंग नोट में क्या लिखेंगे? Calculation of marginal relief. अब ये बड़ी प्रॉब्लम है कैलकुलेशन ऑफ मार्जिनल रिलीफ में, <coughs> तो इधर कर लेते हैं, ठीक है। Calculation of M R marginal relief. अब ये पर्सन क्या बोलेगा, स्टेप वन में देखना, if normal income थी जो इसकी टू करोड़ होती अगर नॉर्मल इनकम दो करोड़ होती, ये नॉर्मल इनकम कितनी है यहाँ पर? 204 लाख, 204 लाख है। अगर ये इनकम ओनली टू करोड़ होती, ठीक है, 200 लाख होती और एग्रीकल्चरल इनकम कितना है इसमें? 50 लाख होता, तो टैक्स कितना? जो एग्रीकल्चरल इनकम है वो 50 लाख होता और जो नॉर्मल इनकम है, नॉन एग्रीकल्चरल इनकम है, वो कितना होता? 200 लाख। अभी कितना है एक्चुअल में? 204 लाख। देखो 200 प्लस 4, नॉर्मल इनकम कितना है? 204 लाख, जिसकी वजह से सरचार्ज का रेट 15% है। अगर मैं ये 4 लाख रुपए नहीं कमाता तो मेरा सरचार्ज कितना रहता? दस परसेंट, सॉरी पंद्रह परसेंट रहता। अभी कितना है? 25%, ठीक है। 204 लाख 2 करोड़ से ऊपर होने की वजह से इस पे सरचार्ज कितना लग रहा है? 25%। ओके, अगर ये 2 करोड़ कमाता तो सरचार्ज का रेट कितना रहता? 15%। बॉर्डर पे है इसलिए चेक कर लेते हैं मार्जिनल रिलीफ बनती है या नहीं बनती। तो टैक्स निकालेंगे सबसे पहले इस पे। तो टैक्स ऑन स्टेप 1 में फिर से लिख देता हूँ। नॉन एग्रीकल्चरल इनकम को हमने माना 2 लाख, बॉर्डर पे ऐसे ही चेक करते हैं, एग्रीकल्चरल है 50 लाख, पूरा स्टेप वैसे ही कैलकुलेट करोगे। 250, 2 करोड़ 50 लाख पे टैक्स निकालो, 10 लाख माफ करो, हटाओ उसमें से पहले 2 करोड़ 40 लाख का 30% प्लस एक लाख बारह हजार पाँच सौ, फिर टैक्स आया तिहत्तर लाख बारह हजार पाँच सौ। स्टेप 2 पे आओ, स्टेप 2 होता है tax on basic exemption limit 2.5 lakh plus 50 lakh, बावन लाख पचास हज़ार पे टैक्स निकालो, बावन लाख पचास हज़ार माइनस दस लाख का थर्टी परसेंट प्लस एक बारह पाँच सौ, ठीक है, तेरह लाख सत्तासी हज़ार पाँच सौ रुपये, ये माइनस हो गया। तिहत्तर लाख बारह पाँच सौ में से माइनस करो, तिहत्तर लाख बारह हज़ार पाँच सौ माइनस तेरह लाख सत्तासी हज़ार पाँच सौ, भाई ये आ गया पाँच लाख बानवे, sorry fifty nine twenty five triple zero, fifty nine twenty five triple zero क्या है। <coughs> अब fifty nine twenty five triple zero आया, इस पे सरचार्ज कितना लगता? अगर ये टू हंड्रेड करोड़, टू करोड़ तक रहता तो सरचार्ज का रेट कितना होता इस पे? सरचार्ज का रेट जो रहता वो कितना रहता यहाँ, ये याद करने, क्योंकि यहाँ पर 200 की इनकम है इसलिए यहाँ पर सरचार्ज लगता ओनली 15%, जबकि अभी एक्चुअल में 204 होने की वजह से सरचार्ज कितना लगाया हमने? 25%। ठीक है, तो ये मार्जिनल रिलीफ का पंगा था, fifty nine twenty five triple zero plus पंद्रह परसेंट, तो ये हो गया अड़सठ लाख तेरह हजार सात सौ, अड़सठ लाख तेरह हजार सात सौ पचास, ठीक है।
सरचार्ज आया eight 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 seven five zero, surcharge आ गया। अब यहाँ पर बच्चे चेक करो, देखो मैं दो करोड़ से कहाँ पहुँच गया, दो सौ चार, टू जीरो फोर, राइट। अगर मैं बात करूँ यहाँ पर देखना आप ध्यान, यहाँ पर इनकम कितनी है, दो करोड़ चार लाख, यहाँ पे कितनी है, ओनली दो करोड़ चार लाख रुपए एक्स्ट्रा कमाए, इंक्रीज इन इनकम लिखते हैं, इंक्रीज इन इनकम, मैंने चार लाख रुपए सिर्फ एक्स्ट्रा कमाए, तो इंक्रीज इन टैक्स कितना आ गया, इंक्रीज इन टैक्स, टैक्स कितना बढ़ गया चेक करो, यहाँ पर टैक्स है अड़सठ लाख तेरह हजार पाँच सौ, ये देने में हमें खुशी है, कोई दिक्कत नहीं, अड़सठ लाख तेरह हजार सात सौ पचास। बट यहाँ देखो टैक्स कितना बना दिया तुमने, पिछहत्तर लाख छप्पन हजार दो सौ पचास, अड़सठ लाख तेरह हजार सात सौ पचास से कहाँ पहुंचा दिया इसको, पिछहत्तर लाख छप्पन हजार दो सौ पचास। सिर्फ चार लाख रुपए की इनकम बढ़ी थी इसकी, दो करोड़ से दो करोड़ चार लाख पे पहुंच गया, इसलिए टैक्स कितना बन रहा है, पिछहत्तर लाख छप्पन हजार दो सौ पचास अकॉर्डिंग टू पच्चीस परसेंट। अगर पंद्रह परसेंट स्लैब रहता, दो करोड़ ही कमाता, चार लाख रुपए नहीं कमाता, तो टैक्स कितना बनता, अड़सठ लाख। अड़सठ लाख में से पिछहत्तर लाख डिफरेंस निकालो, इंक्रीज इन टैक्स, टैक्स में इंक्रीज आया भाई सात लाख बया, सात लाख बयालीस हजार पाँच सौ, सात लाख बयालीस हजार पाँच सौ, चेक करो, ठीक है। तो इंक्रीज इन टैक्स कितना आ गया हमारा, सात लाख बयालीस, अड़सठ लाख तेरह हजार सात सौ पचास से डिफरेंस निकाला पिछहत्तर लाख छप्पन हजार दो सौ पचास का। बताओ भाई फिर मार्जिनल रिलीफ अब कितनी दोगे इसको, मार्जिनल रिलीफ कितनी देनी चाहिए सर, इसको मार्जिनल रिलीफ दे दो, इसको मार्जिनल रिलीफ दे देते हैं। इंक्रीज इन टैक्स हमने लिख दिया सात लाख बयालीस हजार पाँच सौ और इंक्रीज इन इनकम चार लाख रुपए एक्स्ट्रा कमा लिए थे, दो करोड़ से ऊपर चला गया था ना ये, तो सात लाख बयालीस हजार पाँच सौ माइनस चार लाख, तो तीन लाख बयालीस हजार पाँच सौ रुपये की, तीन लाख बयालीस हजार पाँच सौ रुपये की इसको मार्जिनल रिलीफ मिलनी चाहिए। चेक करो एक बार पूरे से, कोई दिक्कत है तो, कि काफ़ी एडवांस लेवल का क्वेश्चन हो गया ये अब, ठीक है। यहाँ पर अगर कोई डाउट है तो बताओ, ठीक है। तीन लाख बयालीस हजार पाँच सौ रुपये की मार्जिनल रिलीफ आ रही है।
और कोई दिक्कत है तो बताओ इसमें, ठीक है। पहले क्या करेंगे, नॉर्मल पे टैक्स निकालेंगे अपना, दो करोड़ चार लाख प्लस पचास लाख, मैंने आपको कई बार एक्सप्लेन कर दिया ये, ठीक है। दो करोड़ चार लाख प्लस पचास लाख पे टैक्स निकालोगे, स्टेप टू करोगे, स्टेप टू में डिफरेंस निकालोगे, फिर क्या करोगे, पच्चीस परसेंट सरचार्ज लगाओगे, ठीक है। ऐसे ही मार्जिनल रिलीफ चेक करने के लिए टोटल इनकम को बॉर्डर पे है, बॉर्डर पे है तो क्या कर लेंगे, अगर ये बॉर्डर पे है तो दो करोड़, दो करोड़ में पचास लाख प्लस करेंगे, ठीक है, नॉर्मल वैसे ही टैक्स निकाल, तो एम आर कितना आ गया, तीन लाख बयालीस हजार पाँच सौ, लाख बयालीस हजार पाँच सौ रुपये की मार्जिनल रिलीफ इसको मिलनी चाहिए, ठीक है। तो यहाँ से मार्जिनल रिलीफ दे देते हैं तीन लाख बयालीस हजार पाँच सौ रुपये, ये टैक्स बनाया था, ठीक है। तो ये वर्किंग भी आपको नोट करनी, तीन लाख बयालीस हजार पाँच सौ। सर वो वाली क्यों नहीं ली भाई, इसका सरचार्ज का रेट डिफरेंट, ये इनकम डिफरेंट, तो इसको मिक्स नहीं करना इसमें, ये ऐसे ही रहने दो, ठीक है। यहाँ पर बताओ अब टैक्स बिफोर एचईसी कितना आ गया, भाई पिचहत्तर लाख छप्पन हजार दो सौ पचास में से तीन लाख बयालीस हजार पाँच सौ माइनस हो जाएगा, तो ये आएगा बहत्तर लाख तेरह हजार सात सौ। ऐड कर देना इस परसेंट, दो लाख अट्ठासी, मार्जिनल रिलीफ दे दिया, फिर एचईसी लगा दिया, अब कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो बहत्तर लाख तेरह हजार सात सौ पचास जैसे ही ऐड किया तो ये हो गया पिचहत्तर लाख दो हजार तीन सौ। अब इसको नोट कर लो भाई, ये एडवांस क्वेश्चन है पूरा, पहले तो ये नोट करो, फिर वो वर्किंग नोट की मार्जिनल रिलीफ आया कैसे। <coughs> इसके लिए क्या बनाया हमने, वर्किंग, <coughs> इसको नोट कर लो, बाकी करेंगे फिर नेक्स्ट पार्ट में, ठीक है। अच्छे से कर लेना भाई इस क्वेश्चन को, और ऐसा ही एक आध क्वेश्चन भी ट्राई कर लेना ना हो इस टॉपिक पे तो व्हाट्सएप भेज।